अब हम यहां पर पद परचे पैरम कर रहे हैं किरिया शब्दों का पद परचे करिया पद का जब हमें परचे देना हो तो हमें मुख्य रूप से किरिया का भेद बताना है काल बताना है किस करता की वह किरिया है यह बताना है और अगर कोई पूरक है तो वह बताना है अनिता कहास खास तोर से किरिया का भेद काल और किस की वो किरिया है बस हमें ये चीजें बतानी है अब यहाँ देखे क्रेश्ण ने कंस को मारा यहाँ पर किरिया पत क्या है मारा किस को मारा कंस को मारा किस ने मारा क्रेश्ण ने मारा तो ये क्रश्न करता हुआ, कंस कर्म हुआ और मारा किरिया हुई अब सबसे पहले प्रश्न होता है कि यह किस प्रकार की किरिया है जैसे कि हमने पहले पढ़ा था कि जब वाक्य में करता हो, किरिया हो, कर्म हो और किरिया का प्रभाव कर्म पर पढ़ रहा हो तो वह कैसी किरिया होगी सकर्मक किरिया होगी तो यहाँ पर कंस कर्म है और मानने की किरिया का पूंत प्रभाव कर्म पर पड़ रहा है तो इसलिए यह कैसी किरिया होई हम लिखेंगे इसमें सकर्मक किरिया क्योंकि यहाँ पर कर्म दिया गया है आब काल बताना है मारा यानि कि यह कारी हो चुका है तो यह कौन सा काल हुआ भूत काल अब इह किर्या किससे साथ जुड़ी है किसने मारा कर्ष्न ने मारा किया बताएंगे कि यह क्रष्न ने किरिया की किरिया की या क्रश्न की किरिया है इस तरीके से हम लिख सकते हैं तो इस तरीके से ये मारा शब्द का यहाँ पर हमने पदबर्चे किया दूसरा शब्द ले उपवन में सुन्दर फूल खिले हैं उपवन में सुन्दर फूल खिले हैं यहां किरिया क्या है खिले हैं क्या खिले हैं फूल खिले हैं अब उपवन में यह कोई कार नहीं हो रहा है तो यहां पर हम देख रहे हैं कि मुख्य रूप से यहां पर फूलों के खिलने की बात हो रही है तो यहां पर कोई भी जो किरिया है इसमें कोई कर्म नहीं है कोई कर् बात हो रही है फूल खिले हुए हैं तो यह कैसी किरिया हुई अकर्मक किरिया क्योंकि यहां पर जो करता है फूल है उसका किसी पर प्रभाव नहीं पड़ रहा है तो यहां पर यह हुई अकर्मक किरिया अब खिले हैं यहां पर जो हैं जो है यह क्या दर्साता है कि यह वर्त और यह किरिया है है पूल की किरिया है तो इस तरीके से लिखेंगे बच्चे दोरते हैं कौन दोड़ रहा है बच्चे दोड़ रहा है अब यहां पर हम देख रहे हैं और कुछ ही नहीं वाकि में तो यहां कर्म नहीं है सिर्फ करता है और किरिया है जब करता और किरिया ही है तो वह कैसी किरिया हुई अकर्मक किरिया हुई क्योंकि वहाँ पर सिर्फ किरिया हो रही है कुछ कर्म नहीं हो रहा तो यह अकर्मक किरिया हुई और है काप्रियो किया गया है है शाब्द वर्तमानकाल को दर्शादा है तो हम दिखेंगे अकर्मक किरिया और वर्तमानकाल और कौन कर रहा है इस किरिया को करता कर रहा है यानि बच्चों की किरिया है बच्चों के द्वारा की जा रही है करत्रवार्च बात के बनाए करत्रवार्च लिख दें या हम यह लिख दें कि यह किसकी किरिया है दोनों ही एक ही बात है तो हम इस तरीके से इसका पतपर्चे क सकते हैं. सकते हैं. सकते हैं.